Agriculture Adda247, agriculture Adda247 में आपका स्वागत है। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं आज की अपनी क्लास। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं क्या, आपको मालूम है कि हम लोग cucumber पढ़ने वाले हैं, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्रॉप है और इस क्रॉप में हम लोग बहुत सारी चीज़ों को देखने वाले हैं। तो चलिए बच्चों शुरू करते हैं अपनी क्लास को। तो देखते हैं कि आज क्या खास होने वाला है। चलिए very good evening to all of you. शुरू करते हैं अपनी क्लास और देखते हैं कि आज हम लोग क्या खास पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे cucumber के बारे में। किसके? Cucumber के बारे में देखेंगे। चलिए cucumber बहुत इंपॉर्टेंट क्रॉप है, यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपके बनते हैं, ठीक है। साइंटिफिक नेम की बात करें तो साइंटिफिक नेम होता है कुकुमिस सटाइवस और फैमिली जो होती है वो होती है आपकी कुकुरबिटेसी। क्या साइंटिफिक नेम जो होता है वो होता है आपका कुकुमिस सटाइवस और फैमिली जो होती है वो होती है कुकुरबिटेसी, ठीक है। बहुत अच्छी, बहुत इंपॉर्टेंट है, फैमिली आपको याद ही रखनी है और साथ ही साथ क्रोमोसोम नंबर ध्यान रखने हैं। तो क्रोमोसोम नंबर होते हैं टू एन बराबर चौदह। कितने होते हैं? टू एन बराबर चौदह क्रोमोसोम नंबर होते हैं। ओरिजिन की बात करें तो ओरिजिन प्लेस क्या है? ओरिजिन प्लेस इसका इंडिया होता है, ठीक है, इसका इंडिया होता है, ठीक है बच्चे। चलिए कॉमन नेम की बात करें तो कॉमन नेम इसका होता है खीरा। आपने मालूम होगा, आपको बहुत अच्छे से याद है, आपको बहुत अच्छे से पता है कि इसका जो कॉमन नेम होता है वो क्या होता है, वो खीरा होता है, ठीक है। चलिए ये है इमेज। इमेज आप देख पा रहे होंगे, आपको आइडिया हो गया होगा कि हम किसकी बात कर रहे हैं, यानी कि cucumber की बात कर रहे हैं, कुकुमिस सटाइवस की बात कर रहे हैं। तो देखते हैं कि अब आगे इसमें क्या इंपॉर्टेंट होने वाला है, ठीक है। चलिए कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस कर लेते हैं। कौन कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं? कह रहा fruits are good for people suffering from constipation, jaundice and indigestion. कह रहा है कि ये उनके लिए बहुत अच्छा होता है जो कॉन्स्टिपेशन से, जॉइंडिस से और इनडाइजेशन से सफ़र कर रहे होते हैं। कह रहा it is rich in vitamin B, C as well as minerals such as calcium, phosphorus, iron and potassium. कह रहा है कि ये विटामिन बी, विटामिन सी का अच्छा स्रोत है, मिनरल्स जैसे कि कैल्शियम, फास्फोरस और आयरन वगैरह का अच्छा स्रोत होता है, तो उसके लिए भी ये आपका बहुत अच्छा स्रोत है। कह रहा फ्रूट कंटेंट 0.4% प्रोटीन, 0.4% प्रोटीन पाई जाती है, 2.5% कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन वगैरह पाए जाते हैं, 1.5 milligram iron, 2 milligram vitamin C पर 100 ग्राम के हिसाब से, फ्रेश वेट के हिसाब से पाया जाता है, ठीक है। चलिए ये तो हो गया इसके इंपॉर्टेंस पॉइंट्स की बात, यानी कि इंपॉर्टेंस की बात। अब हम आगे चलते हैं, बात करते हैं। कह रहा fruit is also used as a astringent and antipyretic.
ठीक है, कह रहा है कि फ्रूट, फ्रूट जो आपका होता है एज ए एस्ट्रीजेंट और एंटीपायरेटिक के तौर पर यूज किया जाता है। Seed oil is also used as a antipyretic. ठीक है, इसका जो सीड है उसमें एक ऑयल का थोड़ा सा परसेंटेज होता है, वो भी आपका एंटीपायरेटिक यानी जो, अ, पायर-, पायरेटिक डिजीज, अ, एंटीपायरेटिक के तौर पर काम करता है। Cucumber is characterised by the presence of bitter principle called cucurbitacin. ध्यान रखना, कह रहा है कि cucumber में जो तीखापन होता है या बिटरनेस होती है वो किसकी वजह से होती है? वो कुकुरबिटेसिन की वजह से होती है। किसकी वजह से? कुकुरबिटेसिन की वजह से होती है। ठीक है, चलिए कह रहा which are tetracyclic triterpenes, which are tetracyclic triterpenes आपके होते हैं, क्या होते हैं? टेट्रासाइक्लिक ट्राइटरपेंस होते हैं, जो क्या करते हैं, जो आपका एज ए बिटर प्रिंसिपल काम करता है, जिसको कुकुरबिटेसिन भी कहते हैं। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं। आगे अब हम बात करेंगे इसके क्लाइमेट की। किसकी? इसके क्लाइमेट की बात करेंगे। कह रहा cucumber prefers slightly lower temperature than watermelon and muskmelon. ठीक है, कह रहा है कि जो आपका cucumber है वो वाटरमेलन और मस्क मेलन की तुलना में लोअर टेम्परेचर को प्रेफर करता है। ठीक है, यानी कि वाटरमेलन और मस्क मेलन जो है इनको हाई टेम्परेचर चाहिए होता है। कह रहा the optimum temperature is 26.4 degree centigrade if the temperature goes above 30 degree centigrade. माफ करना, ये, अ, डिग्री सेंटीग्रेड वाला साइन गड़बड़ हो गया है। ठीक है, कह रहा ऑप्टिमम टेम्परेचर 26.4 डिग्री सेंटीग्रेड चाहिए। कह रहा the temperature goes above 30 degree centigrade, यानी कि तापमान अगर आपका 30 डिग्री सेंटीग्रेड से ऊपर चला जाएगा तो क्या होगा, the production is reduced considerably, यानी कि तापमान 30 से ऊपर जाएगा तो उत्पादन कम हो जाएगा। कह रहा seeds of cucumber germinates well if the day temperature is 20 to 30 degree centigrade. कह रहा है कि जो, अ, cucumber के सीड है उनका जर्मिनेशन कितने पे होगा, अच्छे से जर्मिनेशन उनका होगा 20 से 30 डिग्री डे टेम्परेचर पर अच्छा जर्मिनेशन होगा। कह रहा it is essentially a warm season crop but it is successfully grown in tropical and sub tropical and temperate region. कह रहा वैसे तो ये आपका वार्म सीजन क्रॉप है, यानी कि कैसी गर्मी के सीजन वाली क्रॉप है, ठीक है, लेकिन क्या होता है ये आपकी कहाँ ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल और टेम्परेट तीनों रीजन में आपकी ग्रो कर सकती है। कह रहा this is very susceptible to frost, frost के प्रति बहुत ससेप्टिबल होती है। Excess humidity promotes disease like powdery mildew, downy mildew and Anthracnose and pest such as fruit fly. कह रहा है कि अगर क्या होगा, ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो जाएगी, ठीक है, कह रहा अगर ह्यूमिडिटी ज़्यादा हो जाएगी तो क्या समस्या होगी, तो पाउडरी मिल्ड्यू और डाउनी मिल्ड्यू, एंथ्रेक्नोज जैसे जो डिजीजेज हैं वो क्या करेंगे, वो आपके बहुत तेज़ी से ग्रो करना स्टार्ट कर देंगे। क्लियर है बच्चे? चलिए बहुत अच्छी बात है। <clears throat> आगे चलते हैं, अब हम बात करते हैं सॉइल की। किसकी बात करते हैं? सॉइल की बात करते हैं। कह रहा the soil should not crack in summer and should not be water logged in rainy season. कह रहा है कि जो सॉइल होगी वो गर्मियों में क्रैक नहीं करनी चाहिए और ही सा, साथ ही साथ क्या होना चाहिए, रैनी कंडीशन में यानी कि बारिश वाली कंडीशन में क्या हो, वाटर लॉगिंग ना हो, यानी कि जल भराव वाली समस्या ना पैदा हो। ठीक है, चलिए आगे कह रहा है the soil pH should be six to seven. कह रहा है जो सॉइल पीएच है वो क्या होनी चाहिए, वो छः से सात होनी चाहिए। कितनी होनी चाहिए? छः से सात होनी चाहिए। कह रहा a well drained loamy soil is preferred for cucumber. कह रहा है कि लोमी सॉइल कैसी, लोमी सॉइल क्या होगी, लोमी सॉइल आपकी सबसे बढ़िया होती है किसके लिए, cucumber के खेती के लिए। लोमी सॉइल होनी चाहिए, पीएच छः से सात होना चाहिए और कह रहा है वाटर लॉगिंग कंडीशन नहीं होनी चाहिए। कह रहा lighter soil that warms quickly in spring are usually used for early yields. कह रहा है कि लाइट सॉइल जो होगी कब, वार्म रीजन में, वो क्या होगी, ठीक है, इज वार्म क्विकली। कह रहा है कि स्प्रिंग का सीजन जो होगा यानी कि स्प्रिंग का जो मौसम होगा उस मौसम में जो आपकी लाइट सॉइल होगी वो जल्दी से गर्म हो जाती है, यानी कि हीट को एब्जॉर्ब कर लेगी, तो क्या होगा, अर्ली यील्ड यानी कि जो उत्पादन है वो थोड़ा जल्दी होने लगेगा, इसलिए सब सॉइल अच्छी होती है। कह रहा in heavier soil vine growth will be greater and fruit matures late. कह रहा हैवी सॉइल में वाइन जो है यानी कि जो बेल है उसकी, वो उसकी ग्रोथ तो अच्छी होगी लेकिन जो मैच्योरिटी होगी फ्रूट की वो थोड़ी देर से होगी। कह रहा in sandy river beds alluvial substrate and subterranean moisture of river streams supports cucurbits. ठीक है, कह रहा है कि जो सैंडी रिवर बेड्स है यानी कि नदी के किनारे वाला जो इलाका है जहाँ पर एलुवियल सॉइल आपकी देखने को मिलती है, उस सॉइल में आपका क्या होता है, कुकुरबिट्स बहुत अच्छे से ग्रो करते हैं, यानी कि बहुत अच्छा सपोर्ट मिलता है। ये वही चीज़ हुई जिसको हम लोगों ने आपको बताया था कि दियारा कल्टीवेशन या डायरा कल्टीवेशन कहते हैं। तो ये क्या हुआ, वही हुआ जो कुकुरबिट्स में ज़्यादा ग्रो कराया जाता है। ठीक है, चलिए अब हम बात करते हैं इसके सीजन की। किसके, इसके सीजन की बात करते हैं। कह रहा in south and central India where winter is mild cucumber is grown almost throughout the year. कह रहा है कि साउथ इंडिया और सेंट्रल इंडिया, साउथ इंडिया में और सेंट्रल इंडिया में जहाँ पर क्या है क्लाइमेट जो है वो माइल्ड होती है, यानी कि मीडियम मीडियम टाइप की होती है, ना बहुत गर्मी है ना बहुत ठंडी है, मीडियम टाइप की क्लाइमेट है, वहाँ पर आपका ये cucumber साल भर उगाया जाता है। कह रहा in the hills the sowing season start from April में। कह रहा हिल में कब, हिल में आपका अप्रैल मई में, ठीक है, अप्रैल मई में स्टार्ट कर दी जाती है सोइंग, ठीक है। कह रहा इन कर्नाटका जनवरी फरवरी month best for sowing, Karnataka के लिए जनवरी फरवरी मंथ सबसे अच्छा है, हिली रीजन्स के लिए अप्रैल में सबसे अच्छा है। और कह रहा है in northern India sowing of cucumber is done from November to January. कह रहा उत्तर भारत में यानी कि नॉर्थ इंडिया में जो इसकी सोइंग की जाएगी वो नवंबर से लेकर जनवरी के टाइम पर की जाएगी। क्लियर है। When it is grown in river beds for garden crops it is sown by middle of February. कह रहा है कि अगर इसको गार्डन क्रॉप में उगाना है तो सबसे अच्छा सीजन मिडिल ऑफ द फरवरी होगा फॉर रेनी सीजन। अगर बरसात में उगाना है तो for rainy crop it is sown in June July. यानी कि देखा जाए तो पूरे साल ये ग्रो कराया जा रहा है, जहां पर जैसी क्लाइमेट होगी उसी के हिसाब से वहां पर ये आपका ग्रो कराया जा रहा है, ठीक है। जून जुलाई में आपका, फरवरी मार्च में नॉर्थ इंडिया में नवंबर फॉर नवंबर से जनवरी, और आपका कहाँ पर <clears throat> हिल एरियाज में, कहाँ पर <clears throat> हिल एरियाज में आपका अप्रैल से मई। तो आपको हिल एरियाज वाला याद रखना है, और आप जिस रीजन से बिलोंग करते हैं, अगर आप नॉर्थ इंडिया से हैं तो आप नॉर्थ इंडिया का याद रखना, साथ ही साथ हिल वाला आप जरूर याद रखिएगा। चलिए अब हम आगे बात करेंगे सोइंग की। किसकी? अब हम आगे सोइंग की बात करेंगे। तो सोइंग की बात करेंगे और देखेंगे, कह रहा 2.5 kilogram seed are required for 1 hectare area. कह रहा है कि 2.5 किलोग्राम सीड आपका सफिशिएंट होगा किसके लिए, एक हेक्टेयर की क्रॉप के लिए 2.5 किलोग्राम सीड आपका बिल्कुल सफिशिएंट होगा। कह रहा seeds are directly sown in the soil. कह रहा जो सीड है वो सीधे आपके सॉइल में सो कर दिए जाते हैं। कह रहा है in some cases where early crop is desired seed can be sown in polythene bag. कितना? कह रहा है कि अगर आपको अर्ली क्रॉप चाहिए, आपको ज़्यादा जल्दी क्रॉप चाहिए, तो आप पॉलीथीन बैग्स में इसको उगा सकते हैं। कितनी? 10 गुणा पंद्रह सेंटीमीटर साइज़ की पॉलीथीन होगी, और पॉलीथीन का जो डायामीटर होगा या जो साइज़ होगा वो 100 टू 200 गेज का होगा। एंड कह रहा germinated under cover to protect them from low temperature. कह रहा है कि इनको किसी शेड के अंडर में आपको उगाएंगे ताकि क्या हो कि जो लो टेम्परेचर है उससे आप इसको प्रोटेक्ट कर सकें, यानी कि वहाँ पर ये आपका ख़राब ना हो। बोलो बच्चे यहाँ तक क्लियर है? जल्दी से एक बार कमेंट करो और बताओ कि हाँ यहाँ तक सारा कुछ क्लियर है, ठीक है। चलिए अब हम बात करेंगे स्पेसिंग की। किसकी? स्पेसिंग की बात करेंगे तो कह रहा in general row, in general row distance of 1.5 to 2.5 metre and hill to hill distance is 60 to 90 centimetre is advocated. कह रहा है कि नॉर्मल डिस्टेंस में अगर आप ग्रो करा रहे हैं तो डेढ़ से ढाई मीटर, कितना? डेढ़ से ढाई मीटर आपका सबसे अच्छा होता है। और अगर आप पहाड़ी क्षेत्र में उगा रहे हैं यानी कि हिल एरियाज में उगा रहे हैं तो 60 से 90 सेंटीमीटर आपका एडवोकेट किया जाता है, यानी कि यही डिस्टेंस आपकी मेंटेन की जाती है। किसमें? ये आपकी नॉर्मल उसमें डेढ़ से ढाई सेंटीमीटर और हिली रीजन में आपका कितना 60 से 90 सेंटीमीटर आपका रखा जाता है। क्लियर है बच्चे? चलिए अब हम बात करेंगे इरिगेशन की। किसकी? इरिगेशन की बात करेंगे तो कह रहा है frequent irrigation is very important in spring summer crop. क्या कह रहा है कि स्प्रिंग समर क्रॉप जो है उसके लिए आपकी जो फ्रिक्वेंट इरिगेशन है वो बहुत मैटर करती है। क्या? जो आपकी इरिगेशन है वो आपकी बहुत मैटर करती है। कह रहा while in rainy season crop irrigation may not be necessary at all. कह रहा है कि रेनी सीजन की क्रॉप अगर आप कर रहे हैं तो उस रेनी सीजन की क्रॉप के लिए आपका जो इरिगेशन है वो उतना ज़्यादा नेसेसरी नहीं होता है। ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। कह रहा the rainfall is well distributed between July to between July to September. कह रहा जो रेनफॉल है यानी कि जो रेनफॉल है, बारिश है जो, वो जुलाई से सितंबर के बीच में वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड होनी चाहिए, यानी कि अच्छे से आपकी पूरी क्रॉप को क्या हो, इरिगेशन मिल सके। कह रहा over irrigation should be avoided as cucumber can not withstand under water logging condition. कह रहा अगर आपकी सॉइल में प्रॉपर मॉइस्चर है तो फिर आपको इरिगेशन करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। क्यों? क्योंकि can not withstand under water water logging condition. ठीक है, अगर वाटर लॉगिंग कंडीशन होगी तो फिर आपका प्लांट वहां पर बहुत अच्छे से ग्रो नहीं करेगा। ये cucumber की खास बात होती है। ठीक है, चलिए <coughs> अब हम बच्चे बात करेंगे वैरायटीज़ की। किसकी? वैरायटीज़ की बात करेंगे। वैरायटी वाला सेक्शन आपका बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहीं से आपके सबसे ज़्यादा क्वेश्चन बनते हैं, खासकर किसमें, खासकर आपके cucumber में। चलिए, पहली वैरायटी है आपकी जापानीज लॉन्ग ग्रीन। क्या? जापानीज लॉन्ग ग्रीन वैरायटी है। ये आपकी वैरायटी क्या है? इंट्रोड्यूस्ड वैरायटी है। कह रहा it is introduction and it is suited to hill and lower hills. कह रहा है कि ये वैरायटी कौन सी, जापानीज लॉन्ग ग्रीन वैरायटी जो है वो हिल और लोअर हिल्स के लिए बहुत सुटेबल होती है। एक्स्ट्रा अर्ली वैरायटी है। कैसी है? एक्स्ट्रा अर्ली वैरायटी है विद 45 डेज मैच्योरिटी, यानी कि ये वाली जो वैरायटी है जापानीज लॉन्ग ग्रीन, ये आपकी 45 दिन में मैच्योरिटी पे पहुंच जाती है। फ्रूट का जो साइज होता है वो 30 से 40 सेंटीमीटर लॉन्ग होता है, फ्रेश लाइट ग्रीन कलर का होता है, क्रिप्स होता है, रिलीज्ड बाय IARI, यानी कि इस वैरायटी को किसने रिलीज किया है, IARI से रिलीज है, यानी कि पूसा IARI से आपकी ये वैरायटी रिलीज्ड है। ठीक है, ध्यान रखना जापानीज लॉन्ग ग्रीन बहुत फेमस वैरायटी है। दूसरी वैरायटी है आपकी स्ट्रेट एट। कौन सी? स्ट्रेट एट वैरायटी है, ये भी आपकी बहुत फेमस वैरायटी है। कौन सी? स्ट्रेट एट जो वैरायटी है बहुत फेमस वैरायटी है। कह रहा early cultivar suited to hills, यानी कि ये भी वैरायटी आपकी हिली रीजन पे ग्रो कराने वाली है। वाइट स्पाइंड फ्रूट, कह रहा वाइट स्पाइंड कलर के फ्रूट होते हैं, मीडियम लॉन्ग और कह रहा है thick straight with round end. कह रहा थिक स्ट्रेट और जो ऊपर का जो एंड होता है वो कैसा होता है, राउंड शेप का होता है। ठीक है, कलर की अगर बात करें बच्चे तो कलर होता है मीडियम ग्रीन कलर इसका होता है, रिलीज्ड बाय IARI, IARI के द्वारा रिलीज्ड है। कौन सी variety? Straight eight variety. Japanese green long और स्ट्रेट एट, ये दोनों वैरायटी आपकी क्या है, ये दोनों वैरायटी आपकी कैसी है, IARI से रिलीज्ड है। ठीक है, चलिए, लेकिन कहाँ से? IARI का जो रीजनल रिसर्च स्टेशन है कहाँ पर? कुल्लू वैली, यानी कि जो कुल्लू घाटी में आपका IARI का जो रीजनल रिसर्च स्टेशन है वहां से ये दोनों वैरायटी आपकी डेवलप है। क्लियर है बच्चे? चलिए आगे चलते हैं। अगली वैरायटी हमारी पूसा संयोग, बहुत फेमस वैरायटी है, ध्यान रखना। पूसा संयोग आपकी F1 hybrid variety है। किसका किसका क्रॉस है? जापानीज गाइनोसियस लाइन का और ग्रीन लॉन्ग ऑफ नेपलेस का, इन दो वैरायटियों का क्रॉस है, यानी कि F1 hybrid variety है। जापानीज गाइनोसियस लाइन का क्रॉस है ग्रीन लॉन्ग ऑफ नेपिस नेपलेस का। ये अर्ली और हाई यील्डिंग वैरायटी है, यानी कि पूसा संयोग आपकी कैसी वैरायटी है, अर्ली वैरायटी है और साथ ही साथ कैसी है, हाई यील्डिंग हाइब्रिड वैरायटी आपकी होती है। तो ध्यान रखेंगे पूसा संयोग आपका F1 hybrid variety होती है। ठीक है, चलिए उसके बाद आपकी वैरायटी है पॉइंसेट। पॉइंसेट बहुत फेमस वैरायटी है। ये वो सारी वैरायटी है बच्चे जो आपने कहीं ना कहीं सुनी होंगी या फिर किसी ना किसी एग्जाम में पूछी गई हैं। कह रहा an American introduction multiplied by National Seed Corporation. ये जो पॉइंसेट वैरायटी है ये अमेरिकन इंट्रोड्यूस्ड वैरायटी है, यानी कि अमेरिका से इंट्रोड्यूस्ड वैरायटी है और इसको क्या किया है, मल्टीप्लाइड किया है नेशनल सीड कॉर्पोरेशन ने, यानी कि NSC ने मल्टीप्लाइड किया है। कह रहा carrying resistant to downy mildew, anthracnose and angular leaf spot, यानी कि जो आपकी पॉइंसेटिया वैरायटी है या पॉइंसेट वैरायटी है वो डाउनी मिल्ड्यू के लिए रेसिस्टेंट है, एंथ्रेक्नोज के लिए रेसिस्टेंट है और साथ ही साथ एंगुलर लीफ स्पॉट के लिए भी आपकी रेसिस्टेंट होती है। अगली वैरायटी है पूसा हिमांगी। कौन सी है? पूसा हिमांगी वैरायटी है। पूसा हिमांगी कह रहा it is developed by selection from cross Poinsett and Kalyanpur Ageti. कह रहा है कि ये जो वैरायटी है हिमांगी, ये वैरायटी किसका किसका क्रॉस है? तो ये वैरायटी पॉइंसेट और कल्याणपुर अगेती वैरायटी का क्रॉस है। किसका? पॉइंसेट और कल्याणपुर अगेती वैरायटी का क्रॉस है, तो इसको आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। किसका किसका? पॉइंसेट और कल्याणपुर अगेती का क्रॉस है, ठीक है। कह रहा fruits are white in colour and resistant to bronzing. कह रहा जो फ्रूट्स हैं वो कैसे होते हैं? वो आपके होते हैं रेसिस्टेंट होते हैं, व्हाइट कलर में होते हैं और ब्रॉन्जिंग के लिए रेसिस्टेंट है। पूरे व्हाइट नहीं, आपने देखा होगा कि ग्रीन में कुछ हल्का सा व्हाइटनिंग आ जाती है, उस टाइप के होते हैं। कह रहा ड्यूरेशन 100 टू 100 ट्रेन डेज की होती है। कह रहा average yield is 19 ton per hectare, developed by M K M P K V Rahuri Maharashtra. कह रहा है कि ये आपकी जो वैरायटी है हिमांगी, ये आपकी कहाँ? राहुरी महाराष्ट्र से डेवलप है, ठीक है। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। चलिए आगे चलते हैं, कुछ और वैरायटी हैं उनकी बात कर लेते हैं। अगली वैरायटी है हमारी फूले शुभांगी। कौन सी है? फूले शुभांगी वैरायटी है। तो कह रहा released by M K M P K V tolerant to powdery mildew. कह रहा है कि ये फूले शुभांगी जो वैरायटी है ये भी आपकी एम पी के वी से रिलीज है और पाउडरी मिल्ड्यू के लिए रेसिस्टेंट होती है। क्लियर है बच्चे? यहाँ तक क्लियर है? चलिए जल्दी से बताओ कि यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। दूसरी वैरायटी है आपकी शीतल। कौन सी? शीतल वैरायटी है। कह रहा रिलीज्ड बाय कोंकण कृषि विद्यापीठ डपोली। कह रहा है कि जो शीतल वैरायटी है वो आपकी कोंकण कृषि विद्यापीठ डपोली महाराष्ट्र से डेवलप है। और उसके बाद वैरायटी है आपकी K ninety, K ninety high yielder under temperate condition released by Yashwant Singh Parmar university of horticulture and forestry Solan. कह रहा कि के नाइन्टी जो वैरायटी है ये टेम्परेट कंडीशन के लिए सबसे अच्छी वैरायटी है, ठीक है। और कहाँ से डेवलप हुई है? Yashwant Singh Parmar university of horticulture and forestry Solan से डेवलप वैरायटी है। क्लियर है? चलिए अगली वैरायटी है सोलन हाइब्रिड। कौन सी है? सोलन हाइब्रिड वैरायटी आपकी है। और ये सोलन हाइब्रिड कहाँ से? Yashwant Singh Parmar university of horticulture and forestry Solan से डेवलप है, ठीक है। ध्यान रखेंगे इस बात को, कहाँ से? Y P Y S P U H and F, ठीक है। Yashwant Singh Parmar university of horticulture and forestry Solan से आपकी डेवलप है। तो ये वो सारी वैरायटी थी जो हमने डिस्कस की, बहुत मज़ेदार वैरायटी थी, इन्हीं वैरायटी से आपके क्वेश्चंस बनते हैं। क्लियर है बच्चे? चलिए उसके बाद एक वैरायटी और है, उसका नाम है चाइना। कौन सी वैरायटी है? चाइना वैरायटी है, नाम आपने सुना होगा, ठीक है, क्या नाम आपने इसका सुना होगा, चाइना वैरायटी है। ये आपकी कहाँ से, लॉन्ग ड्यूरेशन वैरायटी होती है, यानी कि काफ़ी लंबे समय तक ये आपकी ग्रो करती है, ठीक है। चलिए अब हम आगे चलते हैं, बात करते हैं यूज ऑफ ग्रोथ रेगुलेटर की। किसकी? ग्रोथ रेगुलेटर की बात करते हैं। तो ग्रोथ रेगुलेटर में कह रहा एप्लीकेशन ऑफ ईथरल डेढ़ सौ से दो सौ ppm increase the number of flowers. कह रहा है कि अगर हम ईथरल डेढ़ सौ से दो सौ पीपीएम का यूज करेंगे तो जो फ्लावर है हमारे वो क्या हो जाएंगे, वो इंक्रीज होंगे। कह रहा है increase flowers, fruit set and in turns increase the yield, यानी कि ईथरल डेढ़ सौ से दो सौ पीपीएम का यूज करने पर क्या होता है, आपके फ्लावर, फ्रूट सेट और जो आपका यील्ड होगी वो आपकी इंक्रीज होती है, ठीक है। कह रहा जीए यानी कि जिब्रेलिक एसिड पंद्रह सौ से दो हज़ार पीपीएम एंड सिल्वर नाइट्रेट दो सौ से ढाई तीन सौ ppm induce male flower on gynoecious cucumber. कह रहा वो cucumber जो गाइनोसियस होते हैं उसमें अगर हम जिब्रेलिक एसिड और सिल्वर नाइट्रेट का स्प्रे करेंगे तो नंबर ऑफ मेल फ्लावर्स आपके बढ़ जाएंगे। क्या? गाइनोसियस, गाइनोसियस cucumber में नंबर ऑफ मेल फ्लावर्स बढ़ जाएंगे अगर हम जिब्रेलिक एसिड या फिर सिल्वर नाइट्रेट का स्प्रे करेंगे। कह रहा सॉइल ड्रेंचिंग ऑफ पैक्लोब्यूट्राजॉल पचहत्तर पीपीएम इंक्रीज द यील्ड. कह रहा है 75 पीपीएम पैक्लोब्यूट्राजॉल का अगर स्प्रे करेंगे, नहीं ड्रेंचिंग करेंगे, माफ करना, ड्रेंचिंग का मतलब होता है कि प्लांट्स के ऊपर क्या करना, वाटर को पोर करना, ड्रेंचिंग कहलाता है। तो कह रहा है अगर पिछहत्तर पीपीएम पैक्लोब्यूट्राजॉल से हम ड्रेंचिंग करेंगे तो क्या होगा, तो आपका जो <clears throat> क्या होगा, यील्ड आपकी बढ़ जाएगी, ठीक है। कह रहा है the chemicals plant growth regulators may be applied at two true leaf stage and repeated the spray at four true leaf stage. कह रहा है दो ट्रू लीफ स्टेज से फोर ट्रू लीफ स्टेज तक रिपीट करते रहते हैं, ठीक है। तो ये है यूज किसका, प्लांट ग्रोथ रेगुलेटर का, जिसमें आप ध्यान रखेंगे कि ईथरल क्या काम करता है, जिब्रेलिक एसिड और सिल्वर नाइट्रेट क्या काम करते हैं। ये आप ध्यान रखना कि जिब्रेलिक एसिड और सिल्वर नाइट्रेट आपके गाइनोसियस cucumber में मेल फ्लावर की संख्या को बढ़ाते हैं और ईथरल आपका number of flowers, fruit set और यील्ड को इंक्रीज करता है। इस बात को आप ध्यान रखेंगे। चलिए अब हम बात करते हैं प्रूनिंग की। Cucumber में करते हैं प्रूनिंग। कह रहा pruning of all the primary branches after two nodes give highest yield compare to unpruned ones.
कह रहा है कि आपके जो cucumber हैं उसमें आपको प्राइमरी ब्रांचेस को क्या करना है, आफ्टर दो नोड के बाद क्या करना है, प्रून करना है। देखो कैसा होता है, जैसे ये आपकी cucumber की बेल है, मान लो यहाँ से इसमें एक नई ग्रोथ निकली, फिर उसमें नई ग्रोथ निकली, ऐसे करके नई ग्रोथ निकलती है। तो आपको यहीं से इसको हटाते जाना है, मेन एक आपको चलाना है। क्या मेन आपको एक चलाना है, जिससे क्या होगा, बहुत सारी साइड की ब्रांचेस नहीं निकलेंगी और एक ब्रांच पे ही आप इसको डेवलप कर लेंगे। तो क्या होगा, जो प्राइमरी आपकी ब्रांचेस हैं, ऑल प्राइमरी ब्रांचेस हैं, उनको क्या कर देते हैं, प्रून कर देते हैं। इस बात को ध्यान रखते हैं, जिससे आपका जो यील्ड है वो क्या होगी, आपकी बढ़ती है as compare to unpruned plants की तुलना में, यानी कि जिनको प्रून नहीं किया जाता है। क्लियर है बच्चे? चलिए अब हम बात करते हैं हार्वेस्टिंग की। किसकी? हार्वेस्टिंग की बात करते हैं। तो कह रहा picking of fruits at the right edible maturity stage is dependent upon the varieties. कह रहा है कि पिकिंग ऑफ फ्रूट्स, फ्रूट को पिक करना राइट मैच्योरिटी स्टेज पर, यानी कि कब हमको किस स्टेज पर फ्रूट को पिक करना है, ये एक बहुत अच्छी बात होती है, क्योंकि अगर आप ज़्यादा लेट करेंगे तो फ्रूट आपका ओवर राइप हो जाता है। ठीक है, चलिए कह रहा optimum length of the fruit will be around 20 to 25 centimetre at edible maturing stage. कह रहा है कि जो खाने लायक स्टेज है, यानी कि इडिबल मैच्योरिटिंग स्टेज है, यानी कि खाने के लिए जो स्टेज है वो 20 से 25 सेंटीमीटर जैसे ही उसका साइज होगा आप सफिशियंट हो जाता है हार्वेस्ट के लिए। कह रहा depending upon the cultivar in case of slicing cucumber. ठीक है, किसके लिए, जो आप स्लाइस बना के एज ए सैलेड के तौर पर खाते हैं तो उसके लिए 20 से 25 सेंटीमीटर साइज का जो cucumber है सबसे अच्छा होता है हार्वेस्टिंग के लिए। कह रहा है in small fruited types which have pale green skin colour the length of fruit should be around 8 से 12 सेंटीमीटर। कह रहा जो स्मॉल cucumber होते हैं, छोटे साइज वाले cucumber होते हैं, जिनकी स्किन का कलर पेल ग्रीन होता है, यानी कि हल्का सा पीला ग्रीन होता है, उनकी हार्वेस्टिंग की जो स्टेज है वो 8 से 12 सेंटीमीटर होती है। कह रहा here also fruits turning yellow will be over mature. कह रहा जैसे ही आपका फ्रूट ग्रीन से येलो टर्न हो जाएगा, यानी कि येलो कलर की तरफ टर्न होने लगेगा, तो वो क्या हो जाएगा, वो आपका ओवर मैच्योर शो हो जाएगा। कह रहा in western countries, in western countries most of the pickling, क्या most of the pickling cultivars are adopted to machine और वंस ओवर हार्वेस्ट। ठीक है, कह रहा है कि वेस्टर्न कंट्रीज में क्या करते हैं कि जो पिकिंग करते हैं वो मशीन हार्वेस्ट करते हैं, यानी कि एक साथ ही वो सारा कुछ हार्वेस्ट करते हैं। ठीक है, आपको मालूम है कि वेस्टर्न कंट्रीज में क्या है, मैकेनाइज्ड सिस्टम चलता है। ठीक है, क्या चलता है, मैकेनाइज्ड सिस्टम चलता है। तो इस वजह से क्या होता है, आपको ध्यान रखना है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं, यील्ड की बात करते हैं। किसकी? यील्ड की बात करते हैं। तो यील्ड की बात करेंगे और यील्ड की बात में देखेंगे कि कितना उत्पादन हो जाता है, क्या कितना उत्पादन हो जाता है, इसको ध्यान करेंगे। ठीक है, चलिए कह रहा about 15 to 20 ton is obtained from open condition by using monoecious variety. कह रहा है कि ओपन कंडीशन में जब आप ग्रो कराते हैं मोनोसियस वैरायटीज को तो 15 से 20 टन आपका उत्पादन हो जाता है। कह रहा this yield could be doubled by using tropical gynoecious variety. अगर आप गाइनोसियस वैरायटीज ग्रो कराते हैं तो फिर ये आपकी जो यील्ड है वो जस्ट डबल हो जाएगी, यानी कि 30 से 40 टन आपकी हो जाएगी। ठीक है, कह रहा under green house condition the about 200 ton per hectare yield is obtained using tropical gynoecious hybrid. कह रहा है कि अगर आप ग्रीन हाउस में यानी कि प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन में उगाएंगे तो कितना 200 टन आपका उत्पादन होगा। किस कौन सी वैरायटी? गाइनोसियस हाइब्रिड्स अगर आप यूज करेंगे। ये एक क्या है, बहुत अच्छा फैक्टर है, यानी कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए आपकी प्रोटेक्टेड कल्टीवेशन पर ज़्यादा फोकस किया जाता है। ठीक है, स्टोरेज की बात कर लेते हैं। कह रहा chilling injury is a physiological storage disorder of cucumber. कह रहा चिलिंग इंजरी जो होता है वो एक फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है स्टोरेज का cucumber के केस में। क्यों? कह रहा when the fruits are expose to temperature below 10 degree centigrade, कह रहा कि अगर आप cucumber को 10 डिग्री सेंटीग्रेड से नीचे रखते हैं क्या हो जाएगा, फॉर प्रोलॉन्ग पीरियड यानी कि लंबे समय तक, तो वो क्या करेगा, चिलिंग इंजरी को फेस करेगा। तो कह रहा for good storage life optimum temperature is near about 10 degree centigrade and relative humidity of 85%। कितना, 10 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर और 85% रिलेटिव ह्यूमिडिटी आपकी सबसे अच्छी होती है। कह रहा it is better if fruits are consumed immediately after removed from the storage. कह रहा ये सबसे अच्छा होता है कि जैसे ही स्टोरेज से आप निकालें वैसे ही आप इसको तुरंत कंज्यूम कर लें। कह रहा cucumbers can only be stored for 10 to 14 days. कह रहा cucumber को आप 10 से 14 दिन के लिए स्टोर कर सकते हैं। ठीक है बच्चे, चलिए तो ये थी आज की हमारी क्लास जिसमें हमने डिस्कस किया cucumber के बारे में। ठीक है, आपको मालूम है कि डबल वैलिडिटी का ऑफर चल रहा है, तो जो बच्चे परचेज करना चाहें कर सकते हैं। वाई चार सौ तैंतालीस ए कोड के साथ आज आपका महीने का लास्ट दिन है और आज ही ये डबल वैलिडिटी ऑफर चल रहा है। चाहे आप इफ्को एजीटी का बैच परचेज करें, चाहे आप महापैक परचेज करें। और साथ ही साथ खास बात एक और है आपके लिए कि आज का जो ऑफर है उसमें आपको क्या, आप जो आईबीपीएस की तैयारी कर रहे हैं उस आईबीपीएस की तैयारी में आपके लिए क्या है, आपके लिए आईबीपीएस की तैयारी में क्या है, आज आईबीपीएस का बैच लॉन्च हुआ है, साथ ही साथ डबल वैलिडिटी ऑफर के साथ। किसके साथ? डबल वैलिडिटी ऑफर के साथ आपका क्या लॉन्च हुआ है, इफ्को ibps afo का बैच लॉन्च हुआ है। ठीक है, क्लियर। चलिए, तो यहाँ पर आप क्या सर्च करेंगे, यहाँ पर आप सर्च करेंगे क्या, चलिए यहाँ पर आप IBPS-AFO सर्च करेंगे, जैसे ही आप ibps afo सर्च करेंगे, ठीक है, ibps afo जैसे ही आप सर्च करेंगे, ठीक है, ये वाला देखिए, ये तो फाउंडेशन कोर्स है, ठीक है। चलिए, लेकिन इसी में आपको क्या मिलेगा, आप यहाँ पर agriculture सर्च करिए, सिंपली कुछ मत करिए, आप agriculture सर्च करिए और agriculture से जितने रिलेटेड आपको एग्जाम्स हैं वो सारे यहाँ पर आपको दिख जाएंगे, ठीक है। क्या हो गया, चलिए ठीक है, चलिए कुछ प्रॉब्लम्स दिखा रहा है बच्चे, बाकी हालांकि ऐसा है नहीं, ठीक है। ये देखो ibps afo का जैसे सर्च करेंगे ये आपको यहाँ से मिल गया है, ठीक है। ये नया बैच आपका लॉन्च हुआ है, डबल वैलिडिटी ऑफर चल रहा है, इसमें साफ आपको दिख रहा है, हालांकि ये पंद्रह हज़ार का यहाँ पर दिख रहा है, लेकिन ये इतने प्राइस का है नहीं। जैसे ही आप इसमें कोड लगाएंगे, कौन सा, वाई चार सौ तैंतालीस ए, वाई चार सौ तैंतालीस ए कोड जैसे ही आप अप्लाई करेंगे तो आप इसमें देखेंगे कि आपको थ्री वन डबल नाइन का पड़ने वाला है, यानी कि इकतीस सौ निन्यानवे रुपये का। अगर आप इसको एप्लीकेशन पर जाकर परचेज करेंगे तो ये आपको लगभग तीन हज़ार रुपये के आसपास पड़ने वाला है और इसमें आपको बारह महीने की वैलिडिटी मिलेगी, यानी कि छः प्लस छः महीने की वैलिडिटी, और साथ ही साथ क्या है, साथ ही साथ ये आपका पूरा कंप्लीट बैच है, बाई लैंग्वेज बैच आपका रहने वाला है, अस्सी परसेंट ऑफ है, मंथ एंड आपका चल रहा है, इस वजह से ये आपका क्या होगा, ये आपका इसमें मिलने वाला है, ठीक है। चलिए, जो बच्चे परचेस करना चाहते हैं वो इसको परचेज कर सकते हैं। आपका complete video course, complete live classes course है, तो अब आप परचेज कर सकते हैं क्योंकि आपका एग्जाम बहुत नज़दीक आने वाला है। बहुत सारे बच्चे कह रहे थे कि सर जल्दी से क्लास को स्टार्ट किया जाए, यानी कि बैच को स्टार्ट कराया जाए, तो ये बैच आपका स्टार्ट हो चुका है एक जून से। कब से? एक जून से क्लासेस लाइव चलेंगी, लिमिटेड सीटें हैं। तो जैसे ही आपको ये इन्फॉर्मेशन मिली है, थ्री वन डबल नाइन का है, अगर आप एप्लीकेशन पर जाकर परचेज करेंगे तो वहां पर आपको ये तीन हज़ार के आसपास पड़ने वाला है, पूरे बारह महीने की वैलिडिटी के साथ, ठीक है। तो इसमें आपको सारी चीज़ें मिलेंगी, यानी कि प्रीलिम्स कम मेंस आपको दोनों मिलने वाले हैं। पूरी फैकल्टी यहाँ पर आपको दिखेगी, कौन-कौन से लोग आपको पढ़ाने वाले हैं, सारा डिटेल्स आपको यहाँ पर मिल जाएगा, पूरा आपको सारी चीज़ें हाईलाइट की गई हैं, ठीक है। चलिए, टू वे इंटरेक्टिव क्लासेस है, सिलेबस बेस्ड एग्जाम है, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिलने वाली हैं, ठीक है। टॉपिक्स कौन-कौन से कवर कराए जाएंगे, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिलेंगी, कौन-कौन फैकल्टी आपको पढ़ाने वाली है, उन सारी फैकल्टीज़ के नाम यहाँ पर आपको मिलेंगे। तो चलिए, ये थी आज की हमारी क्लास। तो जो बच्चे परचेज कर रहे हैं, कौन सा कूपन कोड इस्तेमाल करेंगे? कूपन कोड इस्तेमाल करेंगे वाई चार सौ तैंतालीस ए। ये यहाँ पर देखो लिखा है, कौन सा, वाई चार सौ तैंतालीस ए कूपन अप्लाई करेंगे और थ्री वन डबल नाइन में आप बेनिफिट उठाएंगे। तो फिर मिलते हैं कल, तब तक के लिए जय हिंद।